हेलो दोस्तों, आयुर्वेद जड़ी बूटी रहस्य चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं एलोवेरा के बारे में, जो एलोवेरा बालों की समस्या के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आजकल बालों की समस्या बहुत ही ज़्यादा हो गई है, जैसे बाल झड़ना, सफ़ेद होना, रूखापन, डैन्ड्रफ आदि आम समस्या होती जा रही है। इन सभी बालों की समस्या में एलोवेरा बहुत ही कारगर सिद्ध होगा। तो आइए जानते हैं एलोवेरा को बालों में लगाने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। घने और चमकदार बालों को आप रूखे और झड़ते बालों से परेशान हैं तो एलोवेरा आपकी सहायता करेगा और लंबे और घने बालों के लिए एलोवेरा शैम्पू तैयार करें। बालों की सभी समस्याओं के लिए छुटकारा पा सकते हैं आप एलोवेरा शैम्पू। जो आइए जानते हैं इस शैम्पू को कैसे बनाएं। आप थोड़ी मात्रा में एलोवेरा लें, जो आप ये देख रहे हैं ये एलोवेरा है, जो इसका जेल निकाला हुआ है। इस एलोवेरा का ये जेल निकाला हुआ है जो आप देख रहे हैं ये। और थोड़ी मात्रा में आपको ये तेल लेना है और थोड़ी मात्रा में ये उसका नारियल का दूध है, नारियल का मिल्क, और ये है थोड़ा गेहूं का आटा। तो आप इसे आप इसमें मिला लीजिए, थोड़ा थोड़ा सा आपको ये तेल मिलाना है और थोड़ा गेहूं का आटा मिलाना है, चम्मच, एक चम्मच टीस्पून, और थोड़ा ये नारियल का दूध मिलाना है, दो चम्मच मिला लीजिए। और आप इसको ऐसे मिक्स कर लीजिए, पूर्ण तरह से ये मिक्स हो जाए। मिक्स करने के बाद ऐसे पूर्ण रूप से मिक्स हो, हो गया है। अब ये आपका एलोवेरा शैम्पू तैयार हो गया है, जिसे आप अपने बालों में लगा सकते हैं और सभी समस्याओं जैसे बाल झड़ना, रूखापन और भी डैंड्रफ और बालों को चमकदार और घना बनाने में ये शैम्पू आपको बहुत ही फ़ायदेमंद बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये सभी समस्याओं में आप छुटकारा पा सकते हैं। तो आप ये शैम्पू तैयार है। अब बालों की तेलिए और चिपचिपे, जिसके जो चिपचिपे बाल होते हैं ना, तो जैसे खुले खुले नहीं हो तो वो अच्छे सुंदर नहीं दिखते। बालों को चमकदार बनाएगा ये एलोवेरा का शैम्पू। आप ज़रूर उपयोग करिए। अगर आप बिना शैम्पू के लगाना चाहते हैं तो एलोवेरा को छिलकर इसकी गिरी को ऐसे ही निकाल कर बालों पर लगा लीजिए। जो आप ये ऐसे हैं तो इसको ये छिलकर इसके अंदर गिरी निकलती है, मैंने अभी निकाल दी है ये गिरी, या जो इसमें डाली है ना, इसकी गिरी भी को ऐसे ही अपने बालों की जड़ों में लगाएं।
और आधा घंटा तक बालों की जड़ों में लगा रहने दें और फिर धो लें। तो बालों को बहुत ही सुंदर और चमकदार और घने दिखने लग जाएँगे। और आप ये कोई भी स्त्री हो चाहे पुरुष, कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। आपको इस चैनल में हम आयुर्वेदिक औषधियों के बारे में वीडियो लेकर आते हैं जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। Thanks for watching. अपना ख्याल रखिएगा। Take care.